नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे न्यू ब्लॉग में। आज का हमारा ब्लॉग होने जा रहा है माँ वैष्णो देवी मंदिर के बारे में। इसमें हम आज देखेंगे इसकी गुफा और हम जाएंगे वैष्णो देवी जी के बिल्कुल पास और उनकी दोनों गुफाएं दिखाएंगे आपको। और यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर में सीन चलते हैं लाइव, वह भी हम आपको दिखाएंगे और कैसा है इसका पूरा अंदर का नज़ारा हम आपको सब दिखाएंगे। फ़िलहाल आप देखेंगे यहाँ पे इतनी लंबी लाइन लगी हुई है। यहाँ से आपको टिकट लेना होता है जो कि बिल्कुल फ्री होती है, लेकिन आपको यहाँ पे जो अपनी आईडी वगैरह दिखाना होता है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं हम आए हुए हैं आज वृंदावन के माँ वैष्णो देवी के मंदिर में। तो फिलहाल हम लोग देख सकते हैं ये अंदर आ चुके हैं। यहाँ से हम जाएंगे ऊपर, ऊपर जाके हम आपको दिखाएंगे कि मंदिर का काम कब से कब तक चला, कैसे चला, किस फेस में माँ वैष्णो देवी का मंदिर बना, कब उनकी गुफा बनी, कब हनुमान जी का निर्माण हुआ, यह सारी जानकारी जो है अंदर दी गई है। फिलहाल अभी आप देख रहे हैं ये हम लोग जा रहे हैं अंदर की ओर और, आपको सामने ऊपर दिख रही होगी माँ वैष्णो देवी। इसके ही नीचे एक और माता रानी की वो जो है मूर्ति है जो कि बहुत ही प्यारी है, इसके अंदर बनी हुई है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो यह वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप इसको पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है क्योंकि ये मंदिर बहुत ही प्यारा है। और अगर आप वैष्णो वहाँ आते हैं, वृंदावन आते हैं और आप प्रेम मंदिर से यहाँ पे आना चाहते हैं तो आपको यहाँ आने के लिए कम से कम 2-3 किलोमीटर लगता है, फिर आप यहाँ पे ऑटो से आ सकते हैं। तो देखेंगे दोस्तों हम लोग बहुत ही पास आ चुके हैं माँ वैष्णो देवी के। यहाँ पे देखेंगे आप लिखा हुआ है माँ वैष्णो देवी मंदिर जाने का रास्ता, हम वहाँ भी जाएंगे। और उससे पहले हम आपको वैसा बताया हमने कि कैसा इसका कंस्ट्रक्शन वर्क हुआ था वह दिखाएंगे। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे कैसे जो है पूरा मंदिर का निर्माण हुआ था। तो दोस्तों देखेंगे हम लोग उस जगह में आ चुके हैं जहाँ पे पूरा बताया गया है कि माँ का भूमि पूजन से लेके पूरा प्रांगण कैसे बना था। यह बहुत ही भव्य मंदिर है, बहुत ही विशाल मंदिर है और बहुत ही फेमस मंदिर है वृंदावन का। अगर आप कभी आते हैं तो यहाँ ज़रूर आइएगा, देखेंगे आप यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है शुरू से लेकर लास्ट तक कि कैसा मंदिर यहाँ बना है। मंदिर का काम 2005 में शुरू हुआ था और देखेंगे अभी पूरा यहाँ बन के तैयार है। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं, जो है आप मूर्ति देख रहे थे ऊपर माँ वैष्णो देवी की, उसके नीचे जो है उनका ओरिजिनल मंदिर बना हुआ है। तो हम मंदिर के अंदर अभी आ चुके हैं। जैसे ही आप मंदिर में प्रवेश करते हैं आपको कुछ इस प्रकार के पूरे यहाँ पे नज़ारे देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आपको माँ वैष्णो देवी का मंदिर, उनकी मूर्ति जो कि बहुत ही प्यारी है, एकदम लगता है सोने की बनी हुई है। अगर आपको कुछ जानकारी इसके बारे में पता है तो आप हमारे साथ में शेयर कर सकते हैं और हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि इस मंदिर की क्या-क्या खासियत है।
जो हमें पता है वह हम आपके साथ में ज़रूर शेयर करेंगे। तो देखेंगे दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं ये माँ वैष्णो देवी के मंदिर के अंदर, अंदर गुफा के अंदर। तो देखेंगे कुछ इस प्रकार से यहाँ पूरी मूर्ति बनी हुई है माँ वैष्णो देवी की, जो कि बहुत ही प्यारी लगती है। और यहाँ पे आपको फ़ोटो लेना वगैरह, वीडियो बनाना किसी चीज़ की कोई मना नहीं है, आप आराम से फ़ोटो ले सकते हैं और माता रानी के दर्शन कर सकते हैं। और उसके आसपास में ही पूरा यहाँ पर जो श्री कृष्ण की लीलाएँ दिखाई गई हैं कि कैसे उन्होंने काले नाग वगैरह को मारा था, क्या-क्या उन्होंने किया था, सारी जानकारी यहाँ पे दी है, जो हमको आपको जो है थोड़ी देर में दिखाने वाले हैं एक के बाद एक। तो देखेंगे दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं इस तरफ और यहाँ पे सारी जानकारी दी गई है कैसे कृष्ण भगवान लीलाएं क्या करते थे, कैसे उन्होंने मारा था, कैसे उन्होंने जो बचाया था। यहाँ पे सारी जानकारी जो है एक के बाद एक दी गई है और अलग-अलग मंदिर के यहाँ पे जो चित्र आपको बना के बताए गए हैं। देखेंगे ये श्री बालाजी का मंदिर यहाँ पे दिया गया है, कितना अच्छा लग रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पे और भी जो है ऐसी ही मूर्तियाँ बनी हुई हैं। आपके सामने अभी श्री गणेश जी की मूर्ति है। इसके बाद जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं आपको श्री विष्णु जी की मूर्ति देखने को मिल जाती है। इसके बाद जैसे ही आप बढ़ेंगे तो देख सकते हैं ये बहुत ही फेमस हैं, आप इनका नाम हमें कमेंट करके बताइएगा। आप देखेंगे आपको यहाँ पे तरह तरह की जो है आकृतियाँ देखने को मिल जाती हैं, जो कि अलग अलग कलर से अलग अलग यहाँ पे लाइटिंग वगैरह लगाई गई है, बहुत ही प्यारी देखने में लगती हैं। अभी हम जो है माता रानी के मंदिर से ऊपर आ चुके हैं और आपको एक बार यहाँ से पूरा व्यू दिखाते हैं कि कैसा यहाँ से पूरा मंदिर का नज़ारा दिखाई देता है। तो देखेंगे ये सामने रही माँ वैष्णो देवी, जो कि बहुत ही प्यारी लग रही है, उनके बाजू में हनुमान जी बने हुए हैं और ये पूरा उनका जो है कैंपस एरिया देखेंगे आप, इतना बड़ा है और बहुत ही प्यारा है। अभी हम लोग जो है गुफा में प्रवेश करने वाले हैं, तो आप सब लोग जो है कमेंट में जयकारा लगाएंगे और हमें बताएंगे कि आपको ये मंदिर कैसा लगा। तो चलिए चलते हैं गुफा के अंदर और दिखाते हैं आपको गुफा के अंदर कैसा नज़ारा है। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे घुसेंगे सबसे पहले आपको जय माता दी बोलना होता है, नारे लगाना होता है। देखेंगे आज काफ़ी भीड़ है और आपको इस गुफा में जो है पानी देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर आप अभी यहाँ आते हैं तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे इस गुफा में जो है आपको पूरी माता रानी के नौ रूप दिखाए गए हैं, जो कि अलग-अलग रूप में है और उनकी सारी जानकारी भी यहाँ पे दी गई है। देखेंगे गुफा के अंदर कितना प्यारा यहाँ पे लाइटिंग वगैरह की गई है, उसको पूरा एक रूप देने की कोशिश की गई है। और यह गुफा जो है पूरे वृंदावन में बहुत ही ज़्यादा फेमस है और यहाँ पे पानी वगैरह भी आपको देखने को मिल जाता है, जैसा कि वैष्णो देवी जी की गुफा में होता है। तो देखेंगे आप जैसे ही आप यहाँ प्रवेश करते हैं सबसे पहले आपको श्री गणेश जी की मूर्ति देखने को मिल जाती है और उनके बारे में यहाँ पे जो है पूरी जानकारी दी गई है, जो कि आप वीडियो को पॉज करके यहाँ पे पढ़ सकते हैं। फिर आगे हम बढ़ेंगे दोस्तों तो ऐसे ही आपको जो है एक और माता रानी की यहाँ पे देखने को मिल जाती है मूर्तियाँ और उसके बाजू में ही जो है आपको माता रानी के पूरी डिटेल दी गई है, जिसमें आप पढ़ सकते हैं माँ वैष्णो देवी शेरा वाली देवी के बारे में यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है। तो दोस्तों यह गुफा बहुत ही प्यारी है, देखेंगे आप, मैं एक और मूर्ति आपको दिखा रहे हैं। इसी प्रकार से आपको यहाँ पे जो है दोनों गुफाएं हैं। पहले अभी हम एक गुफा में हैं और आपको एक गुफा में दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से यहाँ माता रानी को जो है बनाया गया है, उनकी गुफाएं बनाई गई हैं, उनको इतना दिखाया गया है। यहाँ पे देखेंगे आप उनकी जानकारी पढ़ सकते हैं। माँ शैलपुत्री के बारे में यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है। और दोस्तों यह गुफा जो है बहुत ही प्यारी है। देखेंगे आप लोग, आपको यहाँ पे एक के बाद एक सारी माता रानी के दर्शन हो जाते हैं। और यहाँ पे आपको जो है अक्सर बहुत ज़्यादा भीड़ देखने को मिलती है, क्योंकि यह मंदिर जो है बहुत ही फेमस है और वृंदावन का बहुत ही फेमस मंदिर में से एक मंदिर है, जिसके बारे में आपको अवश्य पता होना चाहिए। और आप कभी भी आते हैं तो आप हमारे वीडियो की सहायता से इस प्रकार से पूरा मंदिर घूम सकते हैं। यहाँ पे आने का कोई चार्ज नहीं है। आपको जो है अपनी आईडी वगैरह दिखाना होता है, क्योंकि अगर आप यहाँ मंदिर में आना चाहते हैं तो आपको आईडी दिखा के यहाँ पे एंट्री मिलती है। कोई भी यहाँ पे एक रुपये आपसे चार्ज नहीं ले जाता है। पूरा मंदिर घूमना फ्री है। और जब आप यहाँ लास्ट में जाते हैं तो आपको मंदिर में जो है प्रसाद भी दिया जाता है। जिस प्रकार से प्रसाद आपको जो है माँ वैष्णो देवी में मिलता है, सेम इसी प्रकार से आपको यहाँ पे प्रसाद वितरण किया जाता है। तो देखेंगे दोस्तों इस प्रकार से पूरी यहाँ गुफा है जो कि बनाई गई है। यहाँ पे लाइटिंग की गई है ब्लू कलर से, ग्रीन कलर से, रेड कलर से, और गुफा बहुत ही प्यारी लगती है। तो अभी आपने देखा कि एक गुफा में आपको माता रानी के इतने दर्शन करने को मिले। इसके बाद आप ऊपर जाएंगे, फिर ऊपर जाके आपको जो है फिर से माँ वैष्णो देवी के पास पहुँच जाते हैं, जैसा कि आप अभी थोड़ी देर बाद आगे देखेंगे। यहाँ देखेंगे पानी आपको जो है इस प्रकार से यहाँ सीढ़ी से आता हुआ दिखाई देता है। हम आपको दिखाएंगे, पानी देख सकते हैं आप लोग, ये इस प्रकार अंदर से यहाँ पे आ रहा है, जो कि यहाँ पे इस प्रकार से फिटिंग की गई है। बहुत ही प्यारा लगता है गुफा के अंदर जब आप कभी दर्शन करने आएंगे और आप ओरिजिनल में आएंगे तब आपको बहुत ही मज़ा आएगा। जैसा हमने आपको बताया था कि आप जो है माता रानी के पास आ जाते हैं तो ऐसे ही आपको जो है देखेंगे यहाँ पर दूसरी गुफा में जाने के लिए इस तरफ से जाना होता है। और यहाँ पे दोस्तों और मंदिर बन रहे हैं जिसके बारे में हम आपको दिखाएंगे। देख सकते हैं आप लोग पीछे यहाँ पे और मंदिर बन रहे हैं। यह मंदिर काम काफ़ी समय से चल रहा है, लेकिन जब ये बन के तैयार हो जाएंगे तो आपको यहाँ भी घूमने के लिए हम ज़रूर जाएंगे और आपको दिखाएंगे कि मंदिर किसका बनने वाला है। अगर आपको पता है ये मंदिर कौन सा बन रहा है तो आप भी हमारे साथ में जो है शेयर कर सकते हैं और हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि ये मंदिर कौन से होने वाला है। तो देखेंगे दोस्तों यहाँ से माँ वैष्णो देवी की मूर्ति देखेंगे आप, बहुत ही बड़ी है और यहाँ पे आपको पूरी परिक्रमा करनी होती है। अभी हम फिलहाल एक गुफा घूम के आए हैं, उसके बाद हम परिक्रमा कर रहे हैं और यह हमारे सामने रही दोस्तों दूसरी गुफा, जहाँ से हम प्रवेश करेंगे और माता रानी के बचे हुए दूसरे दर्शन भी करेंगे। तो चलिए चलते हैं गुफा के अंदर और आपको दिखाते हैं कि माता रानी का गुफा में और कौन-कौन सी देवियों की मूर्ति आपको देखने को मिल जाती है। तो एक बार फिर से आप सभी लोग जयकारा लगाएंगे और कमेंट में जय माता दी लिखेंगे। दोस्तों हम लोग प्रवेश करने वाले हैं दूसरी गुफा में। आप देखेंगे यहाँ पे आपको जो है बहुत ज़्यादा भीड़ देखने को मिल रही है आज, और यहाँ पे हमारे द्वारा जो है जयकारे लगाए गए, नारे लगाए गए और यहाँ पे जो है माहौल बनाया गया बहुत ही प्यारा। इस तरफ देखेंगे आप, इस तरफ भी आपको पानी वगैरह देखने को मिल जाता है। जिस तरफ से हमने आपको दिखाया था पहली गुफा में पानी आ रहा था, वैसे ही यहाँ पे भी जो है सेकंड गुफा में पानी का सिस्टम किया गया है। और यहाँ पे दोस्तों अभी पानी कम है, लेकिन हम जो इससे पहले आए थे उस समय पानी काफ़ी हद तक भरा हुआ था। अभी देखेंगे दोस्तों हम बची हुई पूरी माता रानी के दर्शन करेंगे, पूरी नौ देवी के आपको जो है गुफा के अंदर दर्शन करने को मिलते हैं, जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था। तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आपको मूर्ति की कैसी दिखाई देती है गुफा के अंदर।
और देखेंगे आपको दोस्तों हम लोग आ, आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं माता रानी के दर्शन कर रहे हैं और माता रानी के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, आप उनके बारे में यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको जो है पांच देवी के दर्शन वहाँ हो जाते हैं, बाकी बची चार देवी के दर्शन आपको यहाँ हो जाते हैं। और साथ में आपको जो है लास्ट में भैरव बाबा के भी दर्शन होंगे, जो कि आप अभी आगे देखेंगे। ये है हमारी माता काली रानी, जिनका आप देख सकते हैं यहाँ पे माँ काली के बारे में लिखा हुआ है और आप पढ़ सकते हैं उनके बारे में। और इसी प्रकार से जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे और भी देवी का आपको जो है रूप देखने को मिलते हैं, दर्शन देखने को मिलते हैं। अभी नवरात्रि भी चल रहे हैं दोस्तों, तो आप भी जयकारे लगाइए, कमेंट में लिखिए, माता रानी के बारे में बताइए और आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं आप कुछ इस प्रकार से पूरा यहाँ पे मंदिर है और पूरी गुफाएं के बारे में हम आपको दिखाया। तो देखेंगे दोस्तों ये आ गए हम लोग सबसे लास्ट में और यहाँ पे आप दर्शन कर सकते हैं श्री भैरव बाबा जी का, जो कि आपको हमने दिखाया और आप उनके बारे में यहाँ पर पढ़ सकते हैं। और दोस्तों ये थी पूरी गुफा जो कि बहुत ही प्यारी बनाई गई थी। इसके अंदर बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही मज़ा आता है जब आप परिक्रमा करते हैं। और आगे देखेंगे दोस्तों हम लोग जो है गुफा को पार करने वाले हैं। यहाँ पे पूरी गुफा जो है ख़त्म हो चुकी है। पूरे माता रानी के आपने दर्शन किए, गणेश जी से लेके भैरव बाबा जी तक के, और उनके बीच में आपने नौ देवी को देखा। तो इस प्रकार से यहाँ पे पूरा जो है दोस्तों मंदिर बना हुआ है माँ वैष्णो देवी का, जो कि हमने आपको दिखाया पूरा कैसे जाना है, कैसे आपको बाहर आना है। और यहाँ देख सकते हैं हम लोग बाहर आ चुके हैं और जैसे ही हम बाहर आते हैं आपको आपने एक एलईडी देखने को मिल जाती है। इस एलईडी में जो है आपको जम्मू कश्मीर कटरा में माता रानी के दर्शन कराए जाते हैं और वहाँ का बारे में पूरा लाइव दिखाया जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा पूरा वीडियो जो कि था वृंदावन में माँ वैष्णो देवी के बारे में। कैसा लगा आपको हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हम आपसे हमारे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी।